बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम सीखेंगे कि short circuit क्या होता है। सर्किट डिज़ाइनिंग के लिए हम Proteus 8 प्रोफेशनल टूल को इस्तेमाल कर रहे हैं। जिन कंपोनेंट्स की हमें ज़रूरत है हम यहाँ से पिक कर लेते हैं। हमें एक स्विच की ज़रूरत है, हम क्लिक करते हैं स्विच पे, ओके करते हैं। फिर हमें एक एलईडी की ज़रूरत है, रेड कलर की एलईडी हम यहाँ से चूज़ कर लेते हैं। यहाँ से चूज़ करें, ओके करें, एलईडी आ गई। फिर हमें इसके साथ-साथ एक रेजिस्टेंस की ज़रूरत है, हम यहाँ से रेजिस्टेंस ले लेते हैं, जेनेरिक रेजिस्टेंस है, ओके करें। स्विच को पिक करें, यहाँ पे ला के लेफ्ट क्लिक करें और एक दफ़ा फिर क्लिक करेंगे तो ये पेस्ट हो जाएगा। एक एलईडी लें, एलईडी को भी यहाँ पे ला के पेस्ट करें, ये लग जाएगी। रेजिस्टेंस लें, रेजिस्टेंस को भी यहाँ पे एक दफ़ा क्लिक करें और उसके बाद एक और दफ़ा क्लिक करें तो ये भी पेस्ट हो जाएगी। सर्किट को कंप्लीट करने के लिए हम टर्मिनल मोड में जाते हैं और वहाँ से ग्राउंड को पिक करते हैं और हम डीसी वोल्टेज के लिए जनरेटर मोड में जाएं और वहाँ से डीसी वोल्टेज ले लें। यहाँ पे हमारे पास डीसी वोल्टेज आ गया। इसकी प्रॉपर्टीज में जाएं और यहाँ से हम इसको 5 वोल्ट सेट कर देते हैं। फिर हम इस सर्किट को सारी चीज़ों को आपस में मिलाने के लिए हम, आ, हम एक और मज़ीद काम कर सकते हैं। इसको हम ड्रैग करके कुछ आगे ले जाते हैं और यहाँ पर हम एक एमीटर यहाँ पर लगा देते हैं ताकि हमें पता चल सके कि कितना करंट यहाँ से गुजर रहा है। तो अब इन सारी चीज़ों को आपस में मिलाने के लिए वायर्स को आपस में कनेक्ट कर देते हैं। ये वायर एमीटर के साथ, यहाँ से इसको रेजिस्टेंस के साथ, यहाँ से इसको एलईडी के साथ और इसको यहाँ से ग्राउंड करते हैं। जैसे हम यहाँ से बटन को यहाँ से हम प्ले एरिया, हम इसको प्ले कर देते हैं, तो हमारा ये सर्किट जो है वो चलना शुरू हो जाएगा। तो हम इस बटन के ऊपर क्लिक करते हैं तो एलईडी नहीं चल रही। इट मीन्स कि रेजिस्टेंस हमारे पास बहुत ज़्यादा है। हम यहाँ पे इसको, ये 10 किलो ओम है, किलो में तो नहीं होनी चाहिए, इसको हम कम कर देते हैं।
दोबारा प्ले पे जाएं तो आप देख सकते हैं कि ये आप देखें एलईडी चलना शुरू हो गई है, ठीक है। तो एलईडी चल रही है और इसमें से पॉइंट टू टू एम्पेयर्स जो है वो इस इतना करंट इसमें से गुजर रहा है। तो अब ये एक सिंपल सा सर्किट है जिसमें हम एक हमारे पास एक बटन है, हम बटन को ऑफ करते हैं तो स्विच ऑफ, स्विच ऑफ करते हैं तो हमारे पास एलईडी भी ऑफ हो जाती है, अगर हम स्विच को ऑन करते हैं तो हमारे पास एलईडी भी ऑन हो जाती है। अब इसमें short circuit का कहाँ से कॉन्सेप्ट आ गया? तो बेसिकली short circuit एक ऐसा, एक ऐसा सर्किट जिसके अंदर एक छोटा रास्ता मिल जाए। बेसिकली करंट ने तो यानी पॉजिटिव, अगर हम इस डायरेक्शन में करंट को देख रहे हैं कि इसने पॉजिटिव टर्मिनल से चलते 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 इसने नेगेटिव टर्मिनल की तरफ जाना है, तो अगर आप इस सर्किट में देखो तो इसमें से तो यही रास्ता है कि इसने यहाँ से एमीटर में से गुजर के, रेजिस्टेंस में से गुजर के, एलईडी में से गुजर के फिर नेगेटिव की तरफ जाएगा। लेकिन अगर मैं एक वायर यहाँ से निकाल दूं और निकाल के डायरेक्ट इसको मैं अगर इस बैटरी के नेगेटिव टर्मिनल के साथ कनेक्ट कर दूं तो अब आप देख सकते हैं कि यहाँ से पॉजिटिव करंट अगर यहाँ से आ रहा है, आ रहा है, चलता आ रहा है, चलता आ रहा है और इस पॉइंट पे आकर नेगेटिव की तरफ जाने के लिए दो रास्ते हैं, एक तो एमीटर रेजिस्टेंस और उसके बाद ये एलईडी में से गुजर के नेगेटिव की तरफ जाए, या ये यहाँ से डायरेक्ट जिस रास्ते के अंदर कोई रुकावट नहीं है, जो कि रास्ता शॉर्ट, जिसे हम शॉर्ट इसीलिए कह रहे हैं कि इसके अंदर से गुजरना इन-, आसा-, इंतहाई आसान है। तो करंट की कोशिश ये होगी कि वो जल्दी जल्द अज जल्द बगैर रेजिस्टेंस के, वो बगैर एलईडी को चलाए, बगैर इस रेजिस्टेंस से गुजर, गुजरने की बजाय वो डायरेक्टली यहां से इस रास्ते से ग्राउंड की तरफ जाएगा। तो इस केस में अगर आप देखेंगे तो आप देख सकते हैं कि इस पाथ के ऊपर आप देख सकोगे कि यहां से इलेक्ट्रॉन्स नहीं गुजर रहे, ठीक है, यहां से करंट नहीं गुजर रहा, इस वायर में से करंट गुजर रहा है। अगर हम इसको स्टॉप करके अगर हम यहाँ पे भी एक एमीटर लगा दें तो आप देख सकेंगे कि करंट, यहाँ पे भी हम एमीटर लगा देते हैं तो आप देखेंगे सारे का सारा जो करंट है, जो सारे का सारा करंट है इस वक्त, जो सारे का सारा करंट है वो इस रास्ते से नहीं गुजर रहा। यानी इसमें हम एम-, एमीटर ये इस बात को जीरो इस बात को शो कर रहा है कि इसमें से करंट नहीं गुजर रहा, सारे का सारा करंट इस रास्ते से होकर ग्राउंड की तरफ जा रहा है। अगर मैं इसकी प्रॉपर्टीज में जाकर इसको यहां से मिली या माइक्रो एम्पेयर्स में जाके इसको देखें और ठीक है, तब भी आप देख सकते हैं कि इसमें से कोई करंट नहीं गुजर रहा, बिल्कुल कोई करंट नहीं गुजर रहा। तो ये, ये वजह है कि ये, ये बल्ब भी नहीं चल रहा, सारे का सारा जो करंट है वो इस वायर में से गुजर रहा है। और short circuit का मतलब ये है कि जब वायर में से बहुत ज्यादा करंट गुजरना शुरू हो जाए तो वो हीट अप हो जाती है, हीट प्रोड्यूस होती है। अभी तो ये कंप्यूटराइज सिस्टम है, अब अगर हीट जो ओरिजिनल में हीट बहुत ज्यादा प्रोड्यूस होती है और जिसकी वजह से आग लग जाती है। तो ये बेसिकली short circuit का कॉन्सेप्ट है। लेकिन फर्ज कर लें, फर्ज कर लें कि मैं चाहता हूं कि नहीं यार, मैंने तो ये सर्किट भी, मैंने ये वाली वायर भी मैंने रखनी ही रखनी है, लेकिन इसके साथ साथ मैं चाहता हूं कि यहां से करंट गुजरने की बजाय इस जगह से गुजरे, यानी मैं उसको मजबूर कर दूं कि इस रास्ते से गुजरे। तो क्या ये बात हमें समझ में नहीं आती कि हम यहां पर कोई इतनी बड़ी रेजिस्टेंस लगा दें कि यानी इसमें से रेजिस्टेंस में से और एलईडी में से गुजरने में जो रेजिस्टेंस पेश आती है उससे ज्यादा रेजिस्टेंस अगर मैं इस रास्ते में लगा दूं, इस रास्ते में उतनी रुकावट अगर रख दूं, तो अगेन करंट जो है फिर वो इसी रास्ते से गुजरने की कोशिश करेगा। तो इस केस में मैं क्या करता हूं, वापस कंपोनेंट मोड में जाएं, रेजिस्टेंस उठाएं और यहां पर मैं एक रेजिस्टेंस लगा देता हूं, यहां से इस जगह और यहां से इसके साथ। यहां पे हम चलें 10 किलो ओम ये भी रेजिस्टेंस लगा के देखते हैं और देखते हैं क्या इसमें क्या होता है। तो अब आप देखो, अब आप देख सकते हो कि रास्ते तो दो ही हैं, रास्ते दो हैं, एक ये रास्ता है, एक ये रास्ता है। अब लेकिन मसला इसमें ये है, आप देख सकते हो यहाँ पे ये मैक्सिमम हुआ है। हम इसको वापस अगर, अ, स्टॉप करके इसको वापस इसको एम्पेयर्स में अगर मैं ले आऊं तो आप देख सकेंगे कि यहां से 0.22 एम्पेयर, देखें जितने पहले यहाँ पे एम्पेयर्स गुजर रहे थे उतने ही ये, उतना ही करंट जो है वो इस, इस वायर में से, इस रेजिस्टेंस में से होके, एलईडी में से होके ग्राउंड की तरफ जा रहा है। लेकिन करंट इस साइड पे अगर आप देखो तो 0 एम्पेयर है, यानी इलेक्ट्रॉन्स इस साइड से नहीं गुजर रहे क्योंकि यहाँ पे एक बहुत बड़ी रेजिस्टेंस लगी हुई है। सारे के सारे इलेक्ट्रॉन्स, ज्यादातर, ज्यादातर इलेक्ट्रॉन्स कुछ यहाँ से होंगे, कुछ एक दो इलेक्ट्रॉन्स, कुछ इलेक्ट्रॉन्स यहाँ से गुजर जाएंगे, लेकिन मोस्टली जो है वो यहाँ से इस रास्ते से होके गुजर रहे हैं। तो बेसिकली हमेशा याद रखें कि करंट उस डायरेक्शन में फ्लो करता है जिस तरफ रेजिस्टेंस कम हो। और अगर दो वा-, अगर एक वायर, ऐसी वायर आपस में नेगेटिव और पॉजिटिव के दरमियान ऐसी वायर अगर कनेक्ट हो जाए जो जिसके दरमियान कोई रेजिस्टेंस नहीं है, तो सारे का सारा इलेक्ट्रॉन, सारे का सारा करंट जो है उस रास्ते से गुजर जाएगा, जिसकी वजह से बहुत ज्यादा उस वायर में से हीट, हीट प्रोड्यूस होती है और वायर जो है वो बर्न हो जाती है और आग लगने के चांसेस होते हैं।